Hello students, next start करते हैं हम question number nine. The base current of a transistor is one zero five micro ampere. क्या गिवन है यहाँ पे? सबसे पहले बेस करंट आई बी कितना, one zero five micro ampere, clear. और कलेक्टर करंट कितना है, two point zero five milli ampere. ये हो गया collector current. Determine the value of beta, I E and alpha. तो पहले फाइंड आउट करते हैं बीटा। बीटा क्या होता है, आई सी अपॉन आई बी। तो सिंपली डिवाइड करना है इसमें और कुछ नहीं, two point zero five upon one zero five. अब देखो ये माइक्रो एम्पियर में है, ये मिली एम्पियर में है, तो पहले इसका मिली हटा देंगे, ten raise to power minus three से मल्टीप्लाई, और ये वन जीरो फाइव क्या है माइक्रो में, तो इसको कर दो multiply ten raise to power minus six से, और सोल्व करो तो इसको सोल्व करके हमारा near about nineteen point five answer हमारा आएगा, क्लियर। तो ये आ गया हमारा बीटा। उसके बाद फाइंड आउट करना है हमने कौन सा करंट फाइंड आउट करना है, आई ई, ठीक है। तो आई ई के लिए वही फॉर्मूला लिखो, I E is equal to I B plus I C, ठीक है। तो आई बी कितना है, base current one zero five, clear. और ये किस में है, वन जीरो फाइव माइक्रो एम्पियर में है। तो ऐसा करते हैं जो ये, ये माइक्रो एम्पियर है इसको मिली में ही कन्वर्ट कर लेते हैं, क्लियर। तो पहले, पहले तो लिख दो सिंपल यही माइक्रो एम्पियर में है ये, प्लस आई सी क्या है two point zero five milli ampere. तो इनको ऐड ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि ये माइक्रो में है, ये मिली में है। तो पहले इसको मिली में कन्वर्ट करो, मिली में अगर लिखना लिखेंगे तो ये zero point one zero five, ठीक है। इसको हमने डिवाइड कर दिया ten raise to power three से, तो ये आ गया हमारा zero point one zero five milli ampere plus two point zero five milli ampere. अब इनको हम ऐड कर सकते हैं, तो ऐड करके आ जाएगा two point one five five milli ampere. ये आ गया हमारा यहाँ पे एमीटर करंट, क्लियर। ये आ गया हमारा एमीटर करंट। नेक्स्ट क्या रह गया फाइंड आउट करना, अब इसमें हमारा अल्फा फाइंड आउट करना रह गया है। तो अल्फा का फॉर्मूला लिखो, अल्फा हो जाएगा I C upon I E, collector current upon emitter current. तो कलेक्टर करंट है टू पॉइंट ज़ीरो फाइव और एमीटर करंट हमने अभी फाइंड आउट किया है two point one five five, तो डिवाइड करते ही answer आ जाएगा। तो ये आता है हमारा ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव, अल्फा आ गया ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव। अब क्या फाइंड आउट करना रह गया हमारा, ये गिवन है देखो, a change of twenty seven micro ampere in the base current, delta I B given है, produce a change of zero point six five milli ampere in the collector current, delta I C given है। फाइंड आउट करना है बीटा ए सी।
तो बीटा ए सी के लिए फॉर्मूला लिख देंगे delta I C upon delta I B. क्या था ये, इसका सेकंड पार्ट चल रहा था न्यूमेरिकल का। तो डेल्टा आई सी क्या है, 0.65 है मिली एम्पियर, और डेल्टा आई बी ये हमने अभी ये इसमें गिवन है, ये भी 27, ये माइक्रो एम्पियर है। क्लियर। तो इसको भी पहले कन्वर्ट कर देते हैं 0.65 ten is to power minus three और 27 माइक्रो को हटाओ तो ten is to power minus six और सोल्व कर दो, we will find the answer 24.07।